जीवन मंत्रा योग ध्यात्म और आईरवेद की वो त्रिवेनी है जिससे आपका जीवन बनेगा स्वस्थ और निरोग। दोस्तो जीवन मंत्रा को आप लोग आज ही सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए क्योंकि जीवन मंत्रा के जो नुस्खे और तरीके होते हैं, वो एक्सपर्ट्स की राय के मताविक होते हैं इसलिए चैनल को आज और अभी सब्सक्राइब कर लें, आप चाहते हैं कि नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो बेल आइकन को प्रेस कीजिए, नॉटिफिकेशन आप पाईए घर वेठे, वो भी फ्री में दोस्तो, आज के वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसी गंभीर बिमारी के खत्रों के बारे में जिसको आपको जानना बेहत जरूरी होती है, क्योंकि अगर आप नहीं जानेंगे तो ये बिमारी धीरे-धीरे गंभीर रूप ले लेती है और उसके साथ ही दसमें से तीन लोगों में ये देखने को मिलती है, तो चलिए जान लेते हैं इस बिमारी के बारे में दोस्तो, आपको हम बता दें कि कैंसर जैसी गंभीर बिमारी पुरुषों की तुलना में मैलाओं में ज्यादा पाई जाती है इसका कारण है हार्मोन असंतुलन, तनाव और खराब खान-पान इसके कारण आज कल कैंसर जैसी गंभीर बिमारिया मैलाओं में बढ़ती जा रही हैं तो इसके शुवाती लक्षन आप देख लीजिए, क्या हो सकते हैं दोस्तो कैंसर जैसी बिमारी होने पर रोगन को बार बार पिशाब आना, नियमत रूप से पीरियड ना होना पिशाब करने के बाद दो चार बूंदें दो बारा आ जाना और दोस्तो पेट में दर्द और पहारी पन रहना, गैस और दस्त लगना आपको हम बता दें कि ये लक्षन भी कैंसर के हो सकते हैं तो इसके लिए घरेलू उपाया आप देख लीजिए और आप रात में कुपचाय कीजिए शुरू में ही इसको काबू कर लीजिए दोस्तो हम आपको बता दें कि अदरक में बहुत सारे और शुर्द ये गुन पाये जाते हैं महिलाओं के लिए अदरक का सेवन करना बहुत फायदेमंद होता है आपको बता दें कि रोजाना अद्रक पाउडर का सेवन ओब्रियन कैंसर सहित कई बिमारियों को जड़ से खत्म कर देता है दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अलसी के बीजों में भी फाइवर बहुत मौजूद होता है तो आप अगर कैंसर जैसी बिमारियों से लड़ना चाहते हैं तो अलसी के तेल की कुछ बूंदें दूद में डाल कर पीना शुरू कर दीजिए आपको इस बिमारी से छुटकारा मिल जाएगा और आपकी पिशाव बाली प्रॉबलम भी खत्म हो जाएगी जीवन मंत्रा में आज इतना ही फिर मिलेंगे एक नए विशे के साथ तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें